नमस्कार, स्वागत है आपका MP News में। मैं हूं दीक्षा और आज हम फिर से एक बार आपके सामने हाजिर हैं पांच बड़ी मुख्य खबरों के साथ। आज हमारे साथ मौजूद हैं एडिटोरियल टीम के संदीप मीणा और राहुल पटेल। आइए जानते हैं इनसे आज के मुद्दों की बातें। अ, संदीप जी, मैं जानना चाहूँगी, पुलवामा हमले के बाद पहली बार प्रदेश में विधानसभा में निंदा प्रस्ताव पेश हुआ है, ऐसा आज तक के इतिहास में पहली बार हुआ है, तो क्या था ये पूरा मामला?
जी, मैं बताना चाहूँगा कि पुलवामा हमले से मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरा देश आक्रोश में है और इस हमले के बाद पूरा देश एकजुट नज़र आ रहा है। तो वहीं अगर मध्य प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पर खासकर पाकिस्तान के खिलाफ निंदा प्रस्ताव लाया गया है और इस निंदा प्रस्ताव में सभी दलों के जो विधायक थे उन्होंने इस निंदा प्रस्ताव पर अपनी सहमति दी। जब गोपाल भार्गव जो नेता प्रतिपक्ष विधानसभा के, उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ विधानसभा सदन में आज जब शुरू हुआ तो उन्होंने निंदा प्रस्ताव पेश किया, तो इस पर उसके बाद में नेता प्रतिपक्ष के प्रस्ताव पर पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, वो पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan ने इस पर सहमति जताई। फिर उसके बाद में कमलनाथ ने, मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी इस पर सहमति जताते हुए, यानी कि पूरे जितने भी विधायक हैं मध्य प्रदेश के, उन्होंने इस निंदा प्रस्ताव पर अपनी सहमति दी और उसको प्रस्ताव को पास किया। और फिर उसके बाद में जब कार्रवाई शुरू हुई तो शहीदों को यहाँ पर श्रद्धांजलि भी दी गई। और फिर मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जितने भी मंत्री हैं, विधायक हैं, उन्होंने जमकर पाकिस्तान की कड़ी निंदा की है और देश की मोदी सरकार से भी ये मांग की है कि तुरंत क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया दी जाए, यानी कि जिस तरीके से उन्होंने हमला किया है तो हमारे हमारे द्वारा भी वहाँ पर मुंह तोड़ पाकिस्तान को करारा जवाब दिया। तो साफ तौर पर यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि जब किसी देश के खिलाफ ये निंदा प्रस्ताव लाया गया है और ये पाकिस्तान के खिलाफ लाया गया है, जो कि जिसकी हर कोई तारीफ़ कर रहा है।
जी बिल्कुल, जिस तरह से आपने बताया कि कड़ी निंदा करने के बाद उनमें आक्रोश दिखाई दिया और उनकी जो भी क्रिया की गई है उसकी प्रतिक्रिया के लिए अनुरोध किया गया है। वैसे भी एक साइंस में लॉज है कि every action has its opposite and equal reaction, तो यहाँ पर कुछ इसी तरह का विरोध सामने आया है विधानसभा में पहली बार। हम बढ़ते हैं अपने अगले मुद्दे की ओर, जो है khargone सीट का। जी हाँ, भाजपा का सबसे मजबूत माने जाने वाला khargone सीट जो है अब उस पर हार के बादल मंडराते हुए दिख रहे हैं। आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला।
जी बिल्कुल सही कहा आपने दीक्षा कि जो khargone barwani संसदीय सीट है, पिछली तीन बार से भारतीय जनता पार्टी का परचम रहा है, या यूं कहें कि भारतीय जनता पार्टी अधिक वोटों से जीतती हुई आई, लेकिन इस बार जिस प्रकार से संघ के प्रभाव वाली बेसिकली सीट मानी जाती है और आदिवासी अंचल है, बाकी सारी सीटों पर भी इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव रहता है। और इस इस तरह माना जा रहा है इस बार जो दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन में कहीं ना कहीं हार के बादल मंडराते हुए नजर आ रहे हैं। इसके पीछे कई मायने हैं। यदि हम बात करें वर्तमान सांसद सुभाष यादव की, तो वो एक्टिव नज़र नहीं आए हैं पिछले साढ़े चार सालों में। रोजगार की बात करें तो रोजगार के मुद्दों पर कहीं ना कहीं विफल हुए हैं। वहीं बात करें औद्योगिक क्षेत्रों में उन्नति की बात करें तो ये सारे तमाम मुद्दे हैं। और हम बात करें यदि khargone barwani स्पेशली उस सीट की, तो कोई भी इस तरह की कोई व्यापारिक गतिविधियां नहीं हुई है। लोगों को रोजगार के लिए लगातार महाराष्ट्र और गुजरात अन्य पड़ोसी राज्यों में पलायन करना पड़ रहा है। तो ये तमाम मुद्दे हैं। वहीं कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जो वर्तमान सांसद है सुभाष यादव, उनकी सक्रियता कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में रही है। तो कुल मिलाकर भारतीय जनता पार्टी को मंथन करना होगा, क्या दोबारा इस चेहरे पर फिर से तरजीह दी जाए या इन्हें फिर से मैदान में उतारा जाए। मैं बताना चाहूँगा इस बार जो इलेक्शन हुआ है उस इलेक्शन में उस संसदीय सीट की आठ विधानसभा सीटों में से सात जो है वो कांग्रेस के पाले में गई है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के को एक से ही संतुष्ट रहना पड़ा है। लेकिन अगर हम बात करें पुराने पूरा पूरी विधानसभा की, तो एक तरह से भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हुआ है। वहीं अगर हम 2013 की बात करें तो ये चार चार का रेशो था, यानी कुल मिलाकर जो निमाड़ की जो क्षेत्र की जो सीट है khargone, ये भारतीय जनता पार्टी की फेवर वाली सीट थी। लेकिन बीते कई दिनों से जिस प्रकार कांग्रेस ने वापसी की है, उसके बाद से ही अटकलें लग रही है कि भारतीय जनता पार्टी को इस इलेक्शन में इस पर मंथन करना होगा, क्योंकि इस सीट पर कहीं ना कहीं हार के बादल मंडराते हुए नजर आ रहे हैं।
जी बिल्कुल, जिस तरह से आपने बताया है कि khargone जो कि भाजपा की सबसे मजबूत सीट मानी जा रही थी और जनता के हित के लिए जो है एक किसी भी विधायक को, किसी भी पार्षद को चुना जाता है और अगर वही प्रॉपरली काम नहीं करे तो उन्हें ज़रूर एक बार मंथन करना चाहिए इस चेहरे पर। हम बढ़ते हैं अपने अगले मुद्दे की तरफ। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में शराब के दाम बढ़ सकते हैं। जी हाँ, ये खुद वित्त मंत्री तरुण भनोट ने ऐसे संकेत दिए हैं। आइए जानते हैं संदीप से कि संदीप, ऐसा क्यों किया जा रहा है कि प्रदेश में जो है शराब के दामों को बढ़ा बढ़ा रहे हैं?
दीक्षा जी, मैं सबसे पहले तो आपको एक टैगलाइन बताना चाहता हूँ कि शराब मध्य प्रदेश का खजाना भरेगी। जिस शराब, जो शराब लोगों को बर्बादी के रास्ते पर ले जाती है, जो शराब लोगों के घरों का खजाना खाली करती है, वही शराब अब जो है मध्य प्रदेश का सरकारी खजाना भरने वाली है। ऐसा इसलिए क्योंकि मध्य प्रदेश का जो आ, सरकारी खजाना वित्तीय संकट से जूझ रहा है और आ, आ, सरकार की स्थिति बेहद ही यहाँ पर कमज़ोर नज़र आ रही है, क्योंकि सजा जो खजाना है मध्य प्रदेश पर काफ़ी कर्ज है। ऐसे में कमलनाथ सरकार के ऊपर बड़ी चुनौती है कि वो जनता को एक तरफ तो अपने पूरे वचन भी निभाना है और सारी समस्याएं वो सब सुविधाएं भी देना है, तमाम योजनाओं का क्रियान्वयन भी करवाना है और वहीं अपने वित्तीय खजाना भर खाली है उसको भरना भी है। तो कहीं ना कहीं इस चुनौती को निपटने के लिए कमलनाथ सरकार ने अब रास्ता निकाला है कि क्यों ना जो एक राजस्व का एक बड़ा सोर्स होती है शराब, उसके दाम बढ़ाए जाएं और उससे अब जो है सर, जो वित्तीय हालत है सरकारी खजाने की उसको मजबूत किया जाए। तो कहीं ना कहीं इसी को ध्यान में रखते हुए ये अभी इस पर आधिकारिक फैसला नहीं हुआ है, ना ही इस बात की पुष्टि की गई है कि मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार जो है शराब के दाम, शराब के जो है कीमत बढ़ाएगी। लेकिन वित्त जो आबकारी है, आबकारी मंत्री है मध्य प्रदेश के, उन्होंने इस बात के संकेत जरूर दिए हैं कि अब जो बजट पत्र, जो बजट सत्र जो चल रहा है उसमें जो पेश होगा तो उसमें नई सरकार, नई शराब नीति को भी पेश किया जाएगा, जिसमें ये भी प्रावधान हो सकता है कि मध्य प्रदेश में शराब के टैक्स बढ़ा दिए जाएं या उनके दाम भी बढ़ा दिया जाए, जिससे कि जो इनकम होगी उससे कहीं ना कहीं सरकार को एक बल मिलेगा, सरकारी खजाना मजबूत होते हुए नजर आएगा। तो कहीं ना कहीं ये एक पूरी कवायद है, तमाम तरह के फैसले लिए जा रहे हैं जिससे कि मध्य प्रदेश का जो वित्तीय हालत है उसको उबारा जाए, उस वित्तीय संकट को ख़त्म किया जाए। इसी के तहत कमलनाथ सरकार जो है नए नए फैसले ले रही है, चाहे वन मंत्री वन कार का फॉर्मूला हो या फिर मंत्रियों की लग्जरी सुविधाओं को हटाने का हो। तो इसी में एक और ये फैसला भी लिया जा रहा है कि शराब के दाम बढ़ाकर अब जो है कहीं ना कहीं राजस्व की वसूली की जाएगी और उससे कहीं ना कहीं ये जो सरकारी खजाना है वो संकट से जूझ रहा है उसको उबारा जाएगा।
जी बिल्कुल, अगर हम कहें सरकार की एक अच्छी पहल शायद सरकारी खजाने को भरने के लिए, और अगर हम जनता के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जनता के हित के लिए एक काम होगा। अब देखना बड़ा ही दिलचस्प रहेगा क्या शराब प्रेमी शराब के दाम बढ़ने के बाद भी उसी परसेंटेज से शराब को पीते हैं या नहीं। आइए बढ़ते हैं अपने अगले मुद्दे की ओर। आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों से आपको MP News लगातार खबरें दे रहा था कि gwalior से जो है प्रियदर्शिनी राजे सिंधिया, ज्योतिरादित्य सिंधिया की पत्नी जो है चुनाव लड़ सकती हैं, और अब लगातार ये खबरें आ रही हैं कि वे लगातार अपने इस पूरे जो फील्ड में है बहुत ही सक्रिय हो चुकी हैं, वो लगातार दौरे कर रही हैं, जनता से संपर्क कर रही हैं। तो आइए जानते हैं राहुल से कि क्या है ये पूरा वाकया।
जी निश्चित तौर पर दीक्षा, यदि हम बात करें तो ज्योतिरादित्य सिंधिया की पत्नी प्रियदर्शिनी राजे सिंधिया जो gwalior सीट है वहाँ से लोकसभा का चुनाव लड़ सकती है, इस तरह की अटकलें आ रही थी। और उस पर अगर हम बातें तो अब ज़मीनी स्तर पर भी वो दिखने लगा है कि प्रियदर्शिनी राजे सिंधिया लगातार जनसंपर्क कर रही है। अभी महिलाओं की बैठक हो रही है और दो से तीन आज भी बैठकें जारी है। अगर हम बात करें gwalior की और गुना की तो अलग अलग क्षेत्रों में मंथन कर रही है, अलग अलग लोगों से जाकर मिल रही है। उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को जिस तरह पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कमान सौंपी है, क्योंकि 40 बड़ी ही इंपॉर्टेंट जो सीटें हैं वो ज्योतिरादित्य सिंधिया के प्रभार में लड़ी जाएगी। तो ऐसे में उनका जो पूरा समय है वो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की लोकसभा को चुनाव को मद्देनजर रखते हुए उन्हें स्पेंड करना पड़ रहा है। तो वहीं अगर हम बात करें प्रियदर्शिनी राजे सिंधिया की, तो सिंधिया राजघराने की बहू होने के नाते अब उन्होंने मोर्चा संभाल लिया है और जिस तरह ज्योतिरादित्य सिंधिया की एक स्टार प्रचारक की छवि थी, कहीं ना कहीं उसको क्षतिपूर्ति करने में अब जुट गई है कांग्रेस। और एक बात और है कि जो राजघराने का दबदबा है, चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, दोनों ही पार्टियों में पिछले अगर हम तीन दशकों की बात करें तो तीन दशकों से उनका एक छत्र राज रहा है गुना और gwalior क्षेत्र में। तो ऐसे में अब कुल मिलाकर ये तय हो गया है और इसके साफ साफ संकेत मिल गए। जिस प्रकार से वो आज जगह जगह रैलियां कर रही है, इससे साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि बहुत जल्द वो कांग्रेस पार्टी के झंडे तले, बैनर तले चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगी।
जी बिल्कुल, जिस तरह से लगातार प्रियदर्शिनी राजे सिंधिया अपने दौरे कर रही हैं, जनता से संपर्क कर रही हैं, उससे तो यही कयास लगाए जा रहे हैं कि बहुत जल्द राहुल गांधी लोकसभा सीट की उम्मीदवार हो सकती थी जो gwalior से, बहुत जल्दी इसकी घोषणा कर दी जाएगी। तो ये थे अब तक के सबसे बड़े मुद्दे जिस पर हमने आज चर्चा की। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।